नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर gazetted officer के सील साइन करवा सकते हैं और कौन-कौन से gazetted officer के सील साइन इस फॉर्म पर हो सकते हैं, इस बात का लिखित में कहीं सबूत है या नहीं। तो आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सवालों का जवाब डिटेल में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर हमारे पीएफ अकाउंट में कोई जानकारी गलत अपडेट है तो उस जानकारी को सही करवाने के लिए हमें जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इन एंड भरना पड़ता है। फिर उस फॉर्म पर पीएफ मेंबर्स के साइन होते हैं और उस फॉर्म पर एम्प्लॉयर के सील साइन भी होते हैं। उसके बाद इस फॉर्म को पीएफ ऑफिस में जमा करना पड़ता है। इस फॉर्म को पीएफ ऑफिस में जमा करने के बाद हमारे पीएफ अकाउंट में जो जानकारी गलत अपडेट थी वो जानकारी सही हो जाती है। लेकिन यहाँ कुछ पीएफ मेंबर्स के साथ में एक परेशानी आती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर एम्प्लॉयर के सील साइन होते हैं तो पीएफ मेंबर्स को परेशानी यह आती है कि किसी कारण के चलते जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर एम्प्लॉयर के सील साइन नहीं हो पाते हैं और इस फॉर्म पर जब तक एम्प्लॉयर के सील साइन नहीं होंगे तब तक ये फॉर्म पीएफ ऑफिस में जमा नहीं हो पाएगा। तो इसका सॉल्यूशन यह है कि किसी कारण के चलते जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर एम्प्लॉयर के सील साइन नहीं हो पा रहे हैं तो आप इस फॉर्म पर gazetted officer के भी सील साइन करवा सकते हैं। आपका फॉर्म पीएफ ऑफिस में जमा कर लिया जाएगा। अब यहीं पर यह सवाल आता है कि अगर जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर gazetted officer के सील साइन हो सकते हैं तो कौन-कौन से gazetted officer के सील साइन इस फॉर्म पर हम करवा सकते हैं, क्या ये बात epfo ने लिखित में बताई है? तो इस सवाल का जवाब है हाँ। जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर कौन-कौन से gazetted officer के सील साइन हो सकते हैं ये बात खुद epfo ने लिखित में बताई है और इसका लिखित में सबूत है, वो मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाता हूं। तो दोस्तों, अभी मैं आ चुका हूं कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहां मैंने ओपन की हुई है पीडीएफ फाइल। दोस्तों, कुछ दिन पहले ही epfo ने एक नया जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म जारी किया था। वो फॉर्म इसी पीडीएफ फाइल में है और इसी पीडीएफ फाइल में जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म से जुड़े सभी सवालों का जवाब भी है। तो अभी यहाँ हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं लिखा है authorise to attest the claims in case of closed establishment, यानी कि अगर आपकी कंपनी बंद है तो यहाँ कुछ ऑप्शन है जिनके जरिए आप इस फॉर्म को अटेस्टेड करवा सकते हैं। तो यहाँ gazetted officer की लिस्ट है, लिखा है magistrate, gazetted officer, post sub post master, member of parliament, member of municipalities and municipal corporation. नीचे और भी लिस्ट है जिसे आप पढ़ सकते हैं। इस पीडीएफ फाइल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर कौन-कौन से gazetted officer के सील साइन हो सकते हैं, इसकी एक पूरी लिस्ट epfo ने बताई है। अब इस लिस्ट में से किसी भी एक gazetted officer के सील साइन आप इस फॉर्म पर करवा सकते हैं। आपका फॉर्म पीएफ ऑफिस में जमा हो जाएगा और आपके पीएफ अकाउंट में करेक्शन भी हो जाएगा। बाकी आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म से जुड़े सवाल के जवाब को मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।